नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। रूस का यूक्रेन पर आक्रमण लगातार जारी है। इस बीच अपने देश के अस्तित्व के लिए लड़ रहे यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की ने अमेरिका से और लड़ाकू विमान भेजने और रूस से तेल आयात कम करने की भावुक अपील की है ताकि उनका देश रूसी सैन्य कार्रवाई का मुकाबला कर सके। जेलेंस्की ने शनिवार को अमेरिकी सांसदों को निजी तौर पर किए गए वीडियो कॉल में कहा है कि संभव है कि वे उन्हें आखिरी बार जिंदा देख रहे हैं। अगर आप टाटा स्काई यूजर हैं तो आपके लिए खुशखबरी है। दरअसल कंपनी ज्यादा से ज्यादा ग्राहकों को लुभाने के लिए चैनल पैक की कीमतों में कटौती कर रही है। ऐसे समय में जब इंडस्ट्री में सर्विस प्रोवाइडर अपने एवरेज रेवेन्यू प्रति यूजर में वृद्धि करना चाह रहे हैं, वहीं टाटा प्ले, जिसे पहले टाटा स्काई के नाम से जाना जाता था, इसे कम कर रहा है। जयपुर की एक अदालत ने कथित फोन टैपिंग मामले में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सहित कई अन्य अधिकारियों को 16 मार्च को पेशी का नोटिस जारी किया है। अतिरिक्त सत्र न्यायालय संख्या तीन ने कथित फोन टैपिंग मामले में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, जय जलदाय और भूजल विभाग मंत्री महेश जोशी और अन्य को 16 मार्च को अदालत में पेश होने का नोटिस भेज दिया है। नोटिस शनिवार को जारी किया गया। दिल्ली उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा है कि विद्यार्थियों में उद्यमिता सोच को प्रोत्साहित करने पर केंद्रित दिल्ली सरकार का बिजनेस ब्लास्टर्स कार्यक्रम अगले साल से निजी विद्यालयों में भी शुरू कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि भारत नौकरी चाहने वालों की मानसिकता के साथ पांच ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की अर्थव्यवस्था नहीं बन सकता है। हम देश भर के छात्रों में उद्यमशीलता की मानसिकता विकसित करने की देश की अर्थव्यवस्था को नई ऊंचाइयों पर ले जा सकते हैं। रूस और यूक्रेन युद्ध के कारण बीते 10 दिन में ही गाजियाबाद जिले में खाद्य तेलों के दाम बढ़ गए हैं। खासकर रिफाइंड ऑयल के थोक दाम पचास रुपए प्रति लीटर बढ़ गए हैं। वहीं देसी घी में सौ रुपए प्रति किलो और डालडा के दाम में पचास रुपए प्रति किलो तक की तेजी आई है। महंगाई की मार दलहन पर भी पड़ी है। मध्यम वर्ग के रसोई के बजट पर इसका असर पड़ने लगा है। दुनिया भर में कोरोना संक्रमण के मामले चौवालीस दशमलव पांच शून्य करोड़ को पार कर गए हैं। वहीं मृतकों की संख्या करीब साठ लाख के करीब पहुंच गई है। पिछले अट्ठाईस दिन में दुनिया भर में कोरोना के पांच करोड़ बाईस लाख से अधिक केस सामने आए हैं, जबकि दो दशमलव छह एक लाख लोगों ने महामारी से जान गंवा दी है। इस दौरान तिरपन दशमलव पांच चार करोड़ लोगों का टीकाकरण हुआ है। इसके साथ ही विश्व में कोरोना संक्रमण के मामले चौवालीस दशमलव पांच शून्य करोड़ हो गए। इस महामारी से अब तक कुल उनसठ दशमलव नौ चार लाख से अधिक लोगों की जान गई है, जबकि दस दशमलव पांच सात अरब से ज्यादा लोगों को कोरोना वैक्सीन की डोज लगाई जा चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को पुणे मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है। पीएम मोदी ने टिकट खरीदकर गरवारे कॉलेज से आनंद नगर तक मेट्रो में भी यात्रा की। इस दौरान वो मेट्रो में बैठे स्कूल के बच्चों से बातचीत करते नजर आए। विज्ञप्ति के मुताबिक पुणे मेट्रो रेल परियोजना पुणे शहर में आवाजाही के लिए विश्वस्तरीय बुनियादी ढांचा प्रदान करने का एक प्रयास है। माधुरी दीक्षित ने एक परफॉर्मेंस देखने के बाद हाल ही में एक रियलिटी शो पर कंटेस्टेंट पर पैसे न्यौछावर किए। वो मंच पर गई और न्यौछावर देते हुए खिलाड़ियों से कहा कि उन्हें किसी की नजर ना लगे। हालांकि तभी माधुरी दीक्षित का ध्यान भारती पर भी गया। माधुरी दीक्षित भारती के पास गई और उनके बेबी बम्प पर किस करते हुए कहा, आपको भी किसी की नजर ना लगे। माधुरी दीक्षित का ये जेस्चर लोगों को बहुत पसंद आया और भारती भी बस मुस्कुराती रह गई। हर्ष भी बस मुस्कुराते ही रहे। भारती ने कहा, आप कितनी स्वीट है।
यूपी के वाराणसी ज़िले में शनिवार शाम चुनाव प्रचार समाप्त होते ही भाजपा की बूथ समितियों ने वोटर मैनेजमेंट पर काम करना शुरू कर दिया है। भाजपा का प्रयास है कि वोटिंग के दिन अधिक से अधिक मतदान सुनिश्चित किया जा सके। भाजपा संगठन के भीतर बूथ समितियों का मुख्य कार्य प्रचार समाप्त होने के छत्तीस घंटों के भीतर अपने क्षेत्रों के प्रत्येक मतदाता की पर्ची पहुंचाना सुनिश्चित करना है। ज़िले के आठ विधानसभा क्षेत्र वाराणसी दक्षिण, वाराणसी कैंट, वाराणसी उत्तर, सेवापुरी, रोहनिया, अजगरा, पिंडारा और शिवपुर में सोमवार को मतदान होगा। वीज़ा इंक और मास्टर कार्ड इंक ने रूस में सभी लेन देन बंद कर दिए हैं। यूक्रेन पर रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के आक्रमण के बाद अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने उनकी अर्थव्यवस्था को अलग थलग करने के तहत यह कदम उठाया गया है। शनिवार को कुछ ही मिनटों में के भीतर दोनों की तरफ़ से इसके लिए अलग अलग बयान जारी किया गया था। वीज़ा ने यूक्रेन पर रूस के अकारण आक्रमण और अस्वीकार्य घटनाओं का हवाला दिया है, जबकि मास्टर कार्ड ने मौजूदा संघर्ष की अभूतपूर्व प्रकृति और अनिश्चित आर्थिक वातावरण का ज़िक्र किया है। भारतीय गेहूँ की गुणवत्ता के अफ़गानिस्तान द्वारा तारीफ़ किए जाने का ज़िक्र करते हुए भारत ने कहा है कि इस युद्ध प्रभावित देश को मानवीय सहायता के तौर पर पाकिस्तान की सीमा के ज़रिए वो 4000 टन गेहूँ भेंट करेगा। आज 8 मार्च 8 मार्च को 2000 टन अनाज की तीसरी खेप भेजी जाएगी। अमृतसर, यहाँ सीमा सुरक्षा बल के हेडक्वार्टर खासा के रविवार सुबह बुरी खबर सामने आई है। बीएसएफ एक बटालियन के एक जवान ने अपने ही साथियों पर ताबड़तोड़ गोलियाँ चला दी। जवान द्वारा की गई फायरिंग में पाँच जवानों की जान भी चली गई है, जबकि कुछ अन्य घायल हो गए। घायलों को अस्पताल ले जाया गया है। वहीं जवान ने खुद को भी गोली मार ली है। उससे भी गंभीर हालत में अस्पताल ले जाया गया। आरोप है कि जवान ने ज़्यादा ड्यूटी ली जा रही थी। उसकी पहचान महाराष्ट्र के सुत्तप्पा के रूप में बताई गई है। घटना के बाद खासा में दहशत का माहौल है। रूस और यूक्रेन के बीच ग्यारहवें दिन के बाद भी युद्ध जारी है। दोनों देश के बीच स्थिति लगातार बिगड़ती ही जा रही है। हालाँकि यूक्रेन के राष्ट्रपति ने रूस के खिलाफ कई प्रतिबंध लगाने की मांग की है। यूक्रेन के राष्ट्रपति ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन से फ़ोन पर बात कर रूस पर कड़े प्रतिबंध लगाने को कहा है। इससे पहले यूक्रेन ने रूस को हराने के लिए पश्चिम से सैन्य सहयोग देने की मांग की है। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान मिताली राज आईसीसी महिला वर्ल्ड कप 2022 के पहले लीग मैच में पाकिस्तान महिला क्रिकेट टीम के खिलाफ मैदान पर जैसे ही उतरी, उन्होंने इतिहास रच दिया। मिताली राज अब अपने सबसे ज़्यादा आईसीसी महिला वर्ल्ड कप टूर्नामेंट खेलने वाली दुनिया की पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं। हालाँकि पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने छत्तीस गेंदों का सामना करते हुए सिर्फ़ छह रन बनाए। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल अपना तिरपनवा स्थापना दिवस इंदिरापुरम स्थित पांचवी आरक्षित बटालियन में मना रही है। समारोह के मुख्य अतिथि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि समय के साथ चुनौतियाँ बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि निजी सुरक्षा एजेंसियों को सीआईएसएफ की तरफ़ से ट्रेनिंग दी जाएगी। उच्च शिक्षा को नई ऊंचाई देने और उसके सकल नामांकन अनुपात को तेज़ी से बढ़ाने में जुटी सरकार का फोकस ऐसे संस्थानों को भी विकसित करने पर है, जहाँ देश के भविष्य को बेहतर ढंग से संवारा जा सके। इसको लेकर प्रत्येक ज़िले में कम से कम एक जैसा उच्च शिक्षण संस्थान खड़ा करने की तैयारी हो रही है, जिसमें शोध सहित सभी विषयों की पढ़ाई हो सके। फ़िलहाल 2030 तक सभी जिलों में ऐसे कम से कम एक बहुविषयक उच्च शिक्षण संस्थान को तैयार करने का लक्ष्य रखा गया है।
भारत आने वाले उत्तर प्रदेश के 50 मेडिकल छात्र छात्राओं ने लखनऊ में सीएम योगी आदित्यनाथ से उनके सरकारी आवास पर मुलाकात की और उन्हें भेंट किया गया। इन सभी ने एक स्वर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रयास की जमकर सराहना की है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यूक्रेन से लौटे उत्तर प्रदेश के 50 मेडिकल छात्र छात्राओं से लखनऊ में अपने सरकारी आवास पर ही मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने सभी बच्चों से उनकी सकुशल स्वदेश वापसी के अनुभव को भी जाना। रूस यूक्रेन युद्ध से अधिकतर देश में महँगाई बढ़ेगी। मूडीज के मुताबिक ब्याज दर से लेकर विकास दर तक प्रभावित हो सकती है। विभिन्न प्रकार के धातुओं की कीमत बढ़ने से एसी फ्रिज से लेकर कार तक की दाम बढ़ सकते हैं। स्टील, कोल, कॉपर जैसे औद्योगिक जींसों की कीमतों में बढ़ोतरी होने की उम्मीद है। सरकार चलाने में डबल इंजन के लाभ गिना रही भाजपा ने चुनाव प्रचार अभियान में भी इसकी ताकत दिखाई है। 403 विधानसभा सीटों पर चुनाव प्रचार के लिए भाजपा का डबल इंजन इस पथ पर तेज़ी से दौड़ रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 28 सभाओं से माहौल बनाया तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सबसे बड़े स्टार प्रचारक के रूप में उभरे और 200 से अधिक कार्यक्रम किए हैं। राष्ट्रीय और प्रदेश संगठन के सभी बड़े नेता प्रदेश को मथने में जुटे रहे। रविवार के दिन आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने समारोह में हिस्सा लिया। उनके साथ देश की प्रथम महिला सविता कोविंद भी इस कार्यक्रम में भाग लेती देखी गई। इस समारोह में राष्ट्रपति कोविंद ने फिटनेस रन को हरी झंडी दिखाई। राष्ट्रपति ने राष्ट्रपति सचिवालय के वरिष्ठ अधिकारी और कर्मचारियों के साथ दौड़ भी लगाई। आज़ादी का अमृत महोत्सव भारत सरकार की एक पहल है जो प्रगतिशील भारत के 75 साल संस्कृति और उपलब्धियों के गौरवशाली इतिहास को याद करने के लिए मनाया जाता है। रॉक बीच पर पुडुचेरी का एक मशहूर घाट बंगाल की खाड़ी के ऊपर गहरे दबाव के चलते उठी लहरों की वजह से ढह गया। जानकारी के अनुसार घाट शनिवार की रात ऊँची लहरों के कारण आंशिक रूप से ढहा है। हालाँकि अभी तक इसमें किसी को भी कोई नुकसान पहुँचने की जानकारी नहीं मिली है। बता दें कि दक्षिण पश्चिम बंगाल की खाड़ी पर दबाव पिछले छह घंटों के दौरान लगभग सात किलोमीटर प्रति घंटे की गति के साथ दक्षिण पश्चिम की तरफ़ बढ़ा और उस क्षेत्र पर केंद्रित था। यह जवाब त्रिंकोमाली श्रीलंका में लगभग तीन सौ दस किलोमीटर, उत्तर उत्तर पूर्व में दो सौ साठ किलोमीटर पूर्व उत्तर पूर्व में था। देश में आज कोरोना मामलों में मामूली कमी देखने को मिली। बीते 24 घंटे में देश भर में पाँच नए मामले सामने आए हैं। कल यह आंकड़ा 5,921 का था। वहीं जान गंवाने वालों के आंकड़े में कई दिनों के बाद बड़ी कमी दिखाई दी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार पिछले चौबीस घंटे में कोरोना से एक लोगों ने अपनी जान गंवाई है। कल के मुकाबले आज एक सौ इकतीस कम जानी गई हैं और कुल दो सौ नवासी लोगों की जान गई थी। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने शनिवार को यूक्रेन में रूसी हमले के दौरान मारे गए मेडिकल छात्र नवीन शेखरप्पा के परिजनों को 25 लाख रुपए का एक चेक सौंपा है। मुख्यमंत्री ने परिजनों के एक सदस्य को नौकरी देने का भी वादा किया है। साथ ही मुख्यमंत्री ने कहा कि नवीन के शव को स्वदेश लाने के लिए प्रयास जारी है। दिशा सालियान की जान जाने के मामले में मुंबई पुलिस के समक्ष पेशी देने के बाद केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ने रविवार को मुंबई के मेयर किशोरी पेडनेकर पर सालियान की मां को भड़काने का आरोप लगाया है। राणे ने कहा है कि मेयर के बहकावे में आकर ही सालियान की मां ने मानहानि का मामला दर्ज कराया। इससे पहले शनिवार को राणे और विधायक बेटे नितेश राणे से मुंबई पुलिस ने पूरे नौ घंटे पूछताछ की थी।
अमूल के बाद अब मदर डेयरी ने भी दूध की कीमतें बढ़ा दी हैं। समाचार एजेंसी एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली एनसीआर में अब ग्राहकों को मदर डेयरी की एक लीटर दूध के लिए दो रुपए अधिक चुकाने होंगे। दूध की बढ़ी कीमत छह मार्च 2022 यानी रविवार से प्रभावी होगी और कीमतों में बढ़ोतरी के पीछे कंपनी ने लागत बढ़ने का हवाला दिया है। कंपनी की तरफ से कहा गया है कि किसानों ने दाम बढ़ा दिए हैं, पैकेजिंग सामग्री और ईंधन की कीमतों में भी बढ़ोतरी हुई है, जिससे लागत में इजाफा हुआ है। रूस की भीषण बमबारी और रॉकेट हमलों के बावजूद यूक्रेन में दो बड़े शहर खार्किव और पेसोचीन में फंसे भारतीयों को बाहर निकाल लिया गया है। अब चिंता सिर्फ सुमी शहर में फंसे भारतीय छात्रों को निकालने की रह गई है। सुमी और आसपास के क्षेत्रों में भारी गोलीबारी के चलते छात्रों को निकासी की व्यवस्था नहीं हो पा रही थी। विदेश मंत्रालय ने उनसे अनावश्यक तौर पर जोखिम नहीं उठाने और जहां छिपे हैं वहीं पर बने रहने का आग्रह किया है। रूस यूक्रेन युद्ध के चलते वैश्विक बाजार में गेहूं की मांग बढ़ गई है। भारत ने अब तक छियासठ लाख टन गेहूं का निर्यात पूरा कर लिया है, जो अब तक का सर्वाधिक है। केंद्रीय खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने बताया है कि चालू रबी सीजन में गेहूं की रिकॉर्ड पैदावार होने वाली है। आगामी अप्रैल में नया गेहूं बाजार में उतर जाएगा। अनुमान है कि इस चालू सीजन में सत्तर लाख टन से अधिक गेहूं का निर्यात हो सकता है। केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय ने शनिवार को कहा है कि भारत और बांग्लादेश एक द्विपक्षीय मुक्त व्यापार समझौते को संभावनाएं तलाश रहा है। इसके लिए संयुक्त अध्ययन को जल्द अंतिम रूप दिया जाएगा। इस अध्ययन का उद्देश्य दोनों देश के बीच में आर्थिक संबंध को मजबूत करना है। वाणिज्य सचिव बी वी आर सुब्रमण्यम और बांग्लादेश के वरिष्ठ वाणिज्य सचिव तपन कांति घोष ने इसी बीच सप्ताह एक बैठक के दौरान इस मुद्दे पर चर्चा की है। महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप में भारतीय टीम ने अपने अभियान की शुरुआत जीत के साथ की है। भारतीय महिला टीम ने इस वर्ल्ड कप के अपने पहले मुकाबले में पाकिस्तान को 107 रन के विशाल अंतर से मात दी है। इस बड़ी जीत के साथ ही भारतीय टीम पॉइंट टेबल पर टॉप पे पहुंच गई है। टीम India के स्पिन गेंदबाज रविचंद्रन अश्विन ने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। वो टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले कपिल देव की बराबरी पर पहुंच गए हैं। वो भारत की तरफ से टेस्ट मैच में सबसे ज्यादा विकेट लेने के मामले में कपिल देव के साथ संयुक्त रूप से दूसरे स्थान पर आ गए हैं। अश्विन ने भारत और श्रीलंका के बीच मोहाली में खेले जा रहे टेस्ट मैच में ये उपलब्धि हासिल की है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है प्रेमचंद्र पासवान, विमलेश कुमार, कुश कुमार यादव, अमन सिंह, नुन्नू कुमार, अलीशा अलीजा, मौसम name ringtone, Priya Yadav official, Gajendra Singh, Lalita Singh, Shivam Kumar, Vikas Kumar. आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार भारत बनाम श्रीलंका के बीच खेले जा रहे टेस्ट मुकाबले में कौन सी टीम मजबूत नजर आ रही है? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।